अगर आप इस चैनल पर नए है और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बैल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे अगर आप टीचिंग लाइन से हैं या देश के किसी भी कौने से टीचिंग लाइन से जुड़ी होई बड़ी खबरे पाना चाते हैं तो आज ही आपका अपना हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए काफी इंपोटेंट खबर लेकर आया हूँ ये खबर अच्छी भी है और कुछ एंगल से मुझे गलब भी लगी हलाकि जो कोट ने फैसला दिया है उस फैसले को हम सभी को उसका सम्मान करना चाहिए अभी क्या खबर है आप वीडियो के साथ बने रहे हैं तो फ्रेंट्स अभी ये खबर है जैसे आप प्राइवेट स्कुल में अगर आपके बच्चे पढ़ रहे हैं और फीस नहीं देने के कारण अगर उनका प्रमान पत्र रोक दिया गया है और वो इस कारण से दूसरे स्कुल में एडविंसन नहीं ले पा रहे हैं तो ऐसे प्राइवेट स्कुल पे कोट कारवाई कर सकता है और court ने order दिया है कि ऐसे private school मतलब फीस के आधार पर बकाया फीस के आधार पर प्रमान पत्र को नहीं रोक चकते ये क्या है कानूनी एक अपराद है इसे अपराद की स्रेनी में माना गया है और ऐसा करने पे जो court है जो private school है उन पे कारवाई करेगा तो friends अभी क्या date है वो मैं आपको बता देता हूँ ऐसा क्यों हुआ एक student था जिस पर एक लाग तीन सो इकतिस रुपे फीस बकाया थी और फीस नहीं देने के कारण जो मतलव उनको transfer certificate देना था उसे देने से मना कर दिया school वालों ने इसके बाद जो student हमारे जो अधिवक्ता अशोक अगरवाल सर तो उनके पास हो गए तो उन्होंने मतलव court में अपील करी कि ऐसा मतलव मामला है इस वज़े से एक student को मतलव transfer certificate नहीं दिया जा रहे तो इसके पाद जो court ने order दिया है कि इस तरह हम किसी का transfer certificate नहीं रोग सकते ये हक नहीं है private school को और मतलव private school को transfer certificate देना पड़ेगा तो अगर आपके बच्चों के साथ भी कहीं ऐसा होता है बहुत जादा फीस वसूली जाती है या मतलव वो इस तरह के और मामले सामने आते हैं आपके स चीज का गलत फाइदा उठाएं क्योंकि private school है उसमें अध्यापक भी है और मतलव उनकी salary भी आपके बच्चों की फीस से जाती है हलाकी ऐसा नहीं है काफी जगे गलत भी होता है उन अध्यापकों को सिर्फ 2-3,000 रुपे ही दिये जाते हैं तो लेकिन कोई भी चीज है तो आप सही डंग से उकाम करें अध्यापक हैं वो भी अपनी salary के लिए लड़ें अच्छी salary दी जाए आप लोगों को क्योंकि इसके regarding मैं जल्दी कुछ वीडियो जापको दूँगा अगर आप हर्याना से हैं दिल्ली से हैं तो कितनी salary minimum होनी चाहिए कि अगर नहीं होती है तो कोट ने order दिया है दिल्ली के अंदर कि अगर कोई भी school है private school transfer certificate को रोक नहीं सकता बकाया fees के आधार पे चाहिए कितनी भी fees है अगर fees कोई candidate नहीं दे पार है तो ऐसा भी नहीं कि आप उसे force कर सकते हैं तो यह अभी update है तो वीडियो अच्छी लगे friends के साथ share करें ज्यादा स हुआ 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 है